नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel पर। दोस्तों, ज़्यादातर लोगों की ये शिकायत रहती है कि उनके काम बनते नहीं हैं, बनते बनते एंड में आकर काम बिगड़ जाते हैं। जब किसी काम को स्टार्ट करते हैं तब तो सब पॉजिटिव रहता है, पर धीरे धीरे सिचुएशंस बदल जाती हैं और व्यक्ति अंत में आकर फेल हो जाता है, मतलब उसका काम बिगड़ जाता है। अब चाहे वो काम नौकरी से रिलेटेड हो, बिजनेस से रिलेटेड हो या कुछ भी हो, जैसे इंटरव्यू से रिलेटेड, किसी एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो ऐसा क्या किया जाए जिससे बिगड़े हुए काम भी बन जाएं और काम बनने लगे। आज इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको ऐसे ही एक उपाय के बारे में बताऊंगा जिससे भाग्य साथ देने लगेगा, भाग्य चमकने लगेगा, किस्मत चमकने लगेगी, काम बनने लगेंगे। पर दोस्तों, इससे पहले वीडियो शुरू करता हूं मैं, तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें दोस्तों, ताकि ये उपाय ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचे और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इस उपाय का फ़ायदा मिले। और दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की जानकारी आपको कंटिन्यूसली मिलती रहे। दोस्तों, अगर आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, वास्तु सीखना चाहते हैं, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और इस वीडियो में जो उपाय है, आप अपना कॉपी पेन ले लें और उसको आप लिख लें। सबसे पहले तो आपको लेनी है दोस्तों पांच इलायची, पांच इलायची और साथ में लेनी है पांच लौंग, पांच मिश्री के दाने और थोड़ी सी केसर की पत्तियां। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं दोस्तों, क्या सामान लेना है आपको। आपको लेनी है पांच इलायची, पांच लौंग, पांच मिश्री के दाने और केसर की थोड़ी सी पत्तियां। अब क्या करना है दोस्तों, इस सारे सामान को आप एक प्लेट में रख लें।
और फिर इस सामान को थोड़ा सा, इस सामान को अगरबत्ती जलाकर थोड़ी सा धुआं दिखाएं, मतलब इसको थोड़ी सी इसकी पूजा करें। और फिर ये जो सामग्री है इसको एक प्लास्टिक के पाउच में डाल लें और इस सामग्री को अपने पास रखें। दोस्तों, जब आप इस सामग्री को अपने पास रखेंगे तो आपका भाग्य आपका साथ देने लगेगा, आपके काम बनने लगेंगे, आपकी किस्मत चमकने लगेगी। और दोस्तों, इसके साथ साथ आप चाहते हैं कि आपको और फ़ायदा मिले तो दोस्तों आप अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर कराएं, अपनी कुंडली जरूर दिखाएं। कुंडली देखने से क्या होता है? देखो दोस्तों, कुंडली देखने से बहुत सारे रहस्यों का पता लगता है। जैसे आज हम भाग्य के बारे में बात कर रहे हैं, तो कुंडली देखने से भाग्य का जो भी स्वामी ग्रह है उसके बारे में पता चलेगा कि भाग्येश कौन सा ग्रह है। अब आपका भाग्य का जो भी स्वामी ग्रह है, कोई भी ग्रह आपके भाग्य का स्वामी हो सकता है। अब कुंडली से ये पता लगेगा कि वो कैसी स्थिति में है, अच्छी स्थिति में है या खराब स्थिति में है, क्या किसी उपाय की ज़रूरत है ग्रह को ठीक करने के लिए। क्योंकि अगर मान लीजिए आपका भाग्य का जो स्वामी ग्रह है वो अच्छी स्थिति में नहीं है तो फिर उसको ठीक किया जाएगा उपाय के माध्यम से। तो इससे क्या होगा दोस्तों, जब आपके भाग्य के स्वामी ग्रह का उपाय किया जाएगा तो आपका भाग्य आपका साथ देगा, आपके रुके हुए काम बनेंगे। तो इसलिए दोस्तों, जब ये दोनों remedies, दोनों उपाय, एक तो मैंने आपको वो इलायची लौंग वाला बताया और दूसरा ये जो आपके भाग्य का स्वामी ग्रह है, इन दोनों का उपाय, जब ये दोनों उपाय मिलाकर किए जाते हैं तो दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। आप एक बार इसको करके देखें। जब ये आप दोनों उपाय करेंगे तो इससे आपका भाग्य बहुत अच्छा, बहुत अच्छे तरीके से चमकता है, किस्मत बहुत अच्छे तरीके से साथ देती है, आपके सारे काम बनने लगते हैं, सारे आपकी रुकावटें, सारी परेशानियां दूर होती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो से आपको एक अच्छी जानकारी मिली होगी। मेरी वीडियो को दोस्तों शेयर ज़रूर करें, जिससे ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, और मेरे यूट्यूब चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।